Hello everyone, welcome back. कैसे हैं आप लोग? मैं आपका मैथ्स एजुकेटर अक्षय अग्रवाल स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने channel learn fun class 11th science वाले चैनल पे। तो सबसे पहले मुझे मालूम है तुम लोग बहुत ज्यादा नाराज होगे और नाराजगी की वजह भी मैं जानता हूं कि सर Maths के लेक्चर थोड़े से धीमे आ रहे हैं। धीमे का मतलब है कि काफी गैप में आ रहे हैं और जेन्युइन है आप लोग की नाराजगी, मैं इस बात को पूरी एक्सेप्ट भी करता हूं। और इसमें एक छोटा सा रीजन भी मैं ये भी दे सकता हूं कि थोड़ा सा बिजी थे क्योंकि हमारा भी जो पेड बैच चल रहा है, बिलीवर बैच चल रहा है, उसमें कंसिस्टेंटली हमें थोड़ा सा लीड लेना था, आगे पर पढ़ाई करवानी थी, तो इस चक्कर में वहां पर हम ज्यादा फोकस कर पा रहे थे। बट अब आपको यहां पर लेक्चर्स थोड़े से फास्ट मिलने लग जाएंगे, यानी कि अब आपको मेरा पूरी की पूरी कोशिश रहेगी कि वीक में एटलीस्ट 2 से 3 लेक्चर तो मिनिमम आपके पास आए आए, जो कि रिकॉर्डेड फॉर्म पर आपका लेक्चर हो, जिसमें आपको क्वेश्चंस और लेक्चर्स का पूरा सब कुछ डिटेल्स में समझा दूं। उसके अलावा छोटे-छोटे कुछ ऐसे videos भी आप लोग के लिए बनाओ जो डायरेक्ट कॉन्सेप्ट बूस्टर हो, यानी कि उस वीडियो से आपको एक पूरा का पूरा एक कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ जाए और फिर आप उस पर बेस्ड क्वेश्चन अपने आप से सॉल्व कर सकें। तो ऐसे कॉन्सेप्ट बूस्टर भी आप लोग के लिए लाने की सोच रहा हूं। तो आप लोग मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में, कुछ सजेशन दीजिएगा कि किन किन टॉपिक्स में आपको दिक्कत आती है, किन किन जगहों पर आपको लग रहा है कि ये एक प्रॉब्लम है, यहां पर समझ नहीं आ रहा है, ये प्रॉब्लम आती है, तो उन टॉपिक को जरा कमेंट बॉक्स में लिख देना ताकि उनके कॉन्सेप्ट बूस्टर के साथ मैं स्टार्ट करूंगा जो आपकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम्स हैं, फिर then हम अपने आप से मैं आगे पे कंटिन्यू करता चलूंगा। तो जरूर से ये चीज कमेंट बॉक्स में लिख करके बताना। चलिए, तो Trigonometric Functions का ये लेक्चर नंबर 2 है और मैं बोल सकता हूं कि आज से एक्चुअल में हम Trigonometric Functions पढ़ने वाले हैं। मतलब इसके पहले जब आपने लेक्चर नंबर 1 देखा होगा तो वहां पर क्या देखा था कि लेक्चर नंबर 1 में मैंने सिर्फ और सिर्फ आपको एंगल्स, उनका मेजरमेंट सिस्टम, जिसमें degree measurement system, radian measurement system, इस चीज के बारे में पढ़ाया था, ठीक है। तो वहां पर एंगल्स के बारे में देखा था और डिग्री और रेडियन के बीच में क्या रिलेशन होता है उसको डिटेल से एक्सरसाइज के क्वेश्चंस वगैरह करवाए। तो अगर लेक्चर नहीं देखा तो जाकर के देख लेना, ठीक है। तो आज हम स्पेशली Trigonometric Functions को पढ़ेंगे और पूरी की पूरी ट्रिग्नोमेट्री को हम बदल के रख देंगे। बदल के मतलब कि आपने अभी तक जो 10th class में ट्रिग्नोमेट्री पढ़ी थी, जिसमें आपको 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री और 90 डिग्री, बस इन स्पेसिफिक एंगल्स के लिए तो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज की वैल्यू मार्क पता थी, लेकिन 90 डिग्री से अगर बड़े एंगल है तो क्या करोगे, उनके रिस्पेक्ट में किस तरीके से ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज की वैल्यू आएंगी, वो सब चीजें हम नए तरीके से एकदम बेसिक के साथ में सीखने वाले हैं। तो बहुत मजेदार होने वाला है लेक्चर। इंट्रोडक्शन भले ही थोड़ा सा लंबा हो गया है, मुझे पता है तुम लोग सोच रहे हो सर कितना बात कर रहे हो, लेकिन ये बताने से लिए जरूरी है ताकि तुम इस पूरे लेक्चर में एंड तक बने रहो।
तब तो मजे ही है, अदरवाइज कोई फायदा ही नहीं है यार, ठीक है। तो लेक्चर को एंड तक देखना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा ताकि हर क्लास की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। बहुत ही बढ़िया, चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मेरे दोस्त, मेरे भाई, ट्रिग्नोमेट्री वाले चैप्टर में आपने जो सबसे पहला लेक्चर, ये दो टॉपिक कवर हो चुके हैं। अब हम इधर पे बढ़ने वाले हैं, ठीक है, जिसमें आज की क्लास में Trigonometric Function, उनके साइन कैसे बताएंगे, ठीक है, अलग-अलग क्वाड्रेंट में Trigonometric Functions की वैल्यूज कैसे बताएंगे, इन सब चीजों के बारे में पढ़ने वाले, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, ध्यान से समझ लेना इस चीज को। चलिए, तो सबसे पहली चीज बच्चों ध्यान से समझिएगा कि आज से पहले आपने जो भी ट्रिग्नोमेट्री पढ़ी है कुछ टाइम के लिए उसको भूल जाना है। भूल जाना है मतलब कि ऐसा नहीं है कि एकदम याददाश्त खो जाएगी आपकी, कुछ नहीं, मतलब आपको सोचना है कि भाई मैंने शायद ट्रिग्नोमेट्री जो पढ़ी थी वो आधी अधूरी थी, ठीक है, वो आधी अधूरी थी। अब हम कुछ पूरी ट्रिग्नोमेट्री जब पढ़ने जा रहे हैं तो हम वापस से एकदम शुरू से स्टार्ट करते हैं। तो भूल जाइएगा आप लोग थोड़ा बहुत टेंथ क्लास की जो बेसिक फंडामेंटल्स हैं, ठीक है। अब मैं आपको यहां पर ट्रिग्नोमेट्री का एक नया जन्म करके देता हूं, नए तरीके से बताता हूं, तो ध्यान से इस चीज को समझना। सर्किल सबको पता है क्या होता है, सर्किल बना लेते हो ना। चलिए, तो मान लो बच्चों आपके पास एक सुंदर सा सर्किल है, ठीक है, ये क्या है, सुंदर सा सर्कल है, ठीक है। कुछ बच्चे कमेंट करते हैं सर सर्किल नहीं होता सर्कल होता है। अरे मेरी प्रोनाउंसिएशन है, क्या दिक्कत है, तुम लोग को जो समझ में आ रहा है वो समझ लो, ठीक है। हाँ नहीं तो मेरे को बड़ा परेशान करके रखा है मेरी प्रोनाउंसिएशन के चक्कर में, सर इसको ये नहीं बोलते इसको ये बोलते हैं। अरे ठीक है भैया आ जाओ, ठीक है। ये क्या है बच्चों, हमारा सर्कल है, ठीक है, अब सही है, बहुत बढ़िया। लेकिन ये एक स्पेशल टाइप का सर्किल है। इस स्पेशल टाइप के सर्किल की खास बात है कि इसकी जो रेडियस है वो रेडियस इसकी वन यूनिट के बराबर है। किसके बराबर है? वन यूनिट के बराबर। तो नोट करना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि जो सर्कल हम ले रहे हैं उसकी रेडियस वन यूनिट है। कितनी है बच्चों? उसकी रेडियस वन यूनिट है। अब बहुत सारे बच्चे बोलेंगे सर जी यूनिट का मतलब, देखो यूनिट का मतलब सिंपल सा कि वन सेंटीमीटर, वन मीटर, वन मिलीमीटर, मतलब कुछ भी है लेकिन वन ले रहे हैं, कुछ भी है लेकिन वन ले रहे हैं। तो वन यूनिट की हमारे पास सर्किल की रेडियस है। तो ये एक सुंदर सा सर्किल है जिसकी रेडियस कितनी है बेटा जी? वन यूनिट है। बहुत ही बढ़िया। और हमने इस सर्किल का जो सेंटर है, इस सर्किल का केंद्र यानी कि सेंटर, वो क्या है? हमारे कोऑर्डिनेट प्लेन का जो ओरिजिन होता है उसको हम सेंटर बोल रहे हैं। तो ये हमारे पास कोऑर्डिनेट प्लेन है, ये इसको हम बोलते हैं आपके पास एक्स एक्सिस, ठीक है, और इसको हम बोलते हैं आपके पास वाई एक्सिस। बोलते हैं कि नहीं बोलते भाई? पक्का क्लियर है? एक्स डैश और नीचे पे वाई डैश, क्लियर है? पक्का कंफर्म क्लियर? बहुत ही बढ़िया। अब देखना अब इस चीज को ध्यान से समझना कि अगर मैं इस पूरे कोऑर्डिनेट एक्सिस पे देखूं तो सेंटर हमारे पास ओरिजिन है, ठीक है, सेंटर ओरिजिन है, और अगर सर्किल की रेडियस हमारे पास वन यूनिट है, सर्किल की रेडियस हमारे पास अगर वन यूनिट है तो बताओ अगर ये कोई पॉइंट ओ है, ठीक है, और ये कोई पॉइंट आपके पास ए है, तो पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट क्या होंगे? पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट क्या होंगे? क्योंकि बताइए जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके बताओ ये, ठीक है। ये सेंटर ओ हो गया, अच्छा ओ ए यानी कि ओ ए इक्वल टू आपके पास अगर मैं बोल रहा हूं वन, ठीक है, तो ए के कोऑर्डिनेट क्या होंगे? Simple one comma zero, x axis one, y axis zero, clear है, x coordinate one, y coordinate zero. अच्छा, इसको अगर मैं बी बोलता हूं, इसको मैं क्या बोलता हूं, इसको अगर मैं बी बोलता हूं तो बी के कोऑर्डिनेट क्या होंगे बताओ? बी के कोऑर्डिनेट क्या होंगे? देखना, अब एक्स कोऑर्डिनेट जीरो लेंगे लेकिन वाई कोऑर्डिनेट यहां पर वन, पक्का क्लियर है? अरे हाँ या ना, बोलो जल्दी से। बी के कोऑर्डिनेट क्या हो गए भैया? जीरो कॉमा वन। समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा? ये बात बिल्कुल क्लियर कट लिखना कमेंट सेक्शन में, क्योंकि अगर तुम लिखोगे तभी तुम्हारी प्रॉब्लम की सॉल्यूशन तुम्हारा भाई दे सकता है, अदरवाइज कोई फायदा नहीं होगा। चलिए, तो ए बी हो गया। अब यहां पर यह पॉइंट क्या है आपका? सी है। क्या है? सी। तो सी के कोऑर्डिनेट क्या होंगे? सोचो, अगर ये वन यूनिट तो हम ओरिजिन से लेफ्ट आ रहे हैं, ओरिजिन से पीछे, मतलब कि निगेटिव डायरेक्शन में, तो सी के कोऑर्डिनेट आपके पास ये वन कॉमा जीरो है, तो सी का कोऑर्डिनेट माइनस वन कॉमा जीरो हो जाएगा। होगा कि नहीं होगा? पक्का। चलिए, अगर मैं इसको डी बोलूं, इस पॉइंट को बी, इसको बोल दिया डी, तो डी के कोऑर्डिनेट क्या हो जाएंगे? ये था जीरो कॉमा वन, तो नीचे आए तो वाई कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा? निगेटिव, तो इसके कोऑर्डिनेट बन जाएंगे जीरो कॉमा माइनस में वन। बोलो हाँ या ना? क्लियरली समझ में आया या नहीं आया? पक्का? ओके ओके रिपोर्ट है, बहुत बढ़िया। आ जाओ, अब सोचो कोई रैंडम पॉइंट, ऐसे कोई दिमाग में रैंडम पॉइंट सोचो, ठीक है। मान लो आपके पास कोई पॉइंट P है, ठीक है, और वो पॉइंट P इधर पे कहीं पर है, कहां पर है? इस सर्किल पर, इस यूनिट सर्किल पर एक पॉइंट P है, और इस पॉइंट P के कोऑर्डिनेट हमारे पास मान लो A कॉमा में B है। इस पॉइंट P के कोऑर्डिनेट हमारे पास A कॉमा में B है। तो सोचो, अगर मैं पॉइंट P से, पॉइंट P से एक्स एक्सिस पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करूं, तो मुझे बता सकते हो इस परपेंडिकुलर की लेंथ क्या होगी? ये जो पीएम होगा परपेंडिकुलर, इस परपेंडिकुलर की लेंथ क्या होगी? यानी कि एक्स एक्सिस से पॉइंट पी की जो हाइट है, एक्स एक्सिस से पॉइंट पी की जो हाइट है वो हाइट कितनी हो गई? आपको पता है वाई कोऑर्डिनेट हाइट को रिप्रेजेंट करता है। वाई कोऑर्डिनेट होता है क्या? वाई कोऑर्डिनेट क्या होता है? वाई कोऑर्डिनेट होता है अमिताभ बच्चन, और एक्स कोऑर्डिनेट क्या होता है? शाहरुख खान। ठीक है, तो थोड़ा ध्यान से समझना, यहां पर ये जो पीएम है ये क्या है? हाइट है। तो हाइट वाई कोऑर्डिनेट यानी कि बी, और ओ से एम की डिस्टेंस यानी कि जो ओएम है ये क्या है? शाहरुख खान, मतलब कि ए है। तो इसको हम क्या बोलेंगे बच्चों? ये हमारे पास ए के बराबर ए यूनिट हो गया। ठीक है, क्लियर हो रहा है? ओके, अब अगर मैं ओ को पी से मिला देता हूं, ओ को पी से मिला देता हूं, तो आपको पता है कि राइट एंगल ट्रायंगल है। ओके जी, और इस राइट एंगल ट्रायंगल में ये जो हमारे पास ओपी होगा यह हाइपोटेनस होगा। क्या होगा? हाइपोटेनस होगा। तो ओपी की अगर मैं बात करूं, ओपी, तो ओपी हमारे पास क्या होगा? ये ए, ये बी, तो ओपी बनेगा हमारे पास square root A square plus B square. Pythagoras theorem तो पता होगी ना, पाइथागोरस थ्योरम तो सबको पता ही होगी। तो पाइथागोरस थ्योरम से ओपी यानी कि हाइपोटेनस जो होगा वो बेस के स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर के स्क्वायर के सम के स्क्वायर रूट के बराबर होगा। क्लियर है? चलिए, <clears throat> अरे भैया समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? क्लियर है यहां तक? चलिए अब तुमसे मैं पूछूंगा कुछ सवाल और तुम्हें देना होगा उसका जवाब, ठीक है। लेकिन मुझे बात बताओ, ओपी है क्या? ओपी एक्चुअल में तो रेडियस ही है, ओपी एक्चुअल में तो रेडियस ही है, है कि नहीं? बोलो, ओपी रेडियस ही है। तो ओपी अगर रेडियस है तो रेडियस तो वन यूनिट है, इसका मतलब ओपी बराबर one square root A square plus B square हुआ कि नहीं हुआ? अब दोनों साइड पर अगर स्क्वायर कर लो तो यह भी तो बोल सकते हैं कि A square plus B square equal to one. क्या इसमें कुछ गलत तो नहीं है? इसमें कुछ गलत तो नहीं है ना? ये तो बिल्कुल सच्ची बात है, इसमें कोई गलत बात कही नहीं हमने, क्योंकि रेडियस तो भैया वन है ना, सर्किल हमारा कैसा है? यूनिट सर्किल है, तो रेडियस तो हमारी वन ही होगी, तो ओपी की वैल्यू तो वन होगी। बाकी भले ओपी हाइपोटेनस है, तो इस तरीके से A square plus B square equal to one हुई कि नहीं हुई? पक्का? चलिए, ये ना दुनिया के सारे बबाल क्लियर करेगा, जो दुनिया की चीजें तुमने पढ़ी है ना, ये सब कुछ करेगा। अब देखो, <clears throat> अच्छा मुझे एक बात बताओ यार, थोड़ा सा माफ करना मुझसे, एक छोटी सी गलती हो गई मुझसे। मैंने थोड़ी देर पहले तुमसे बोला था कि भैया तुम ना टेंथ क्लास की ट्रिग्नोमेट्री भूल जाओ। हो सकता है कि कुछ बच्चे भूल भी गए हो, मेरी बात को एकदम सीरियस ले गए हो, ठीक है, अरे सर जी ने बोला है तो पूरी बात भूल जाएंगे ट्रिग्नोमेट्री की। मैं क्या थोड़ी सी गलती हो गई भाई से, ठीक है, थोड़ी सी याद कर लेते हैं, है ना, थोड़ी सी बुलाते हैं। आ जाओ भाई टेंथ क्लास की ट्रिग्नोमेट्री क्या बोलती थी? टेंथ क्लास की ट्रिग्नोमेट्री, टेंथ क्लास की ट्रिग्नोमेट्री बोलती थी कि अगर ये राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है, जो कि है, ओके, और ये कोई एंगल है मान लो एक्स, और ये एंगल कैसा है, पॉजिटिव एंगल है, क्योंकि एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इसको मेजर किया है, ठीक है, तो ये एंगल कितना है बच्चों, एक्स है। तो ध्यान से समझना, आपको पता है कि साइन एक्स बराबर क्या होता है, यानी कि साइन थीटा, थीटा के प्लेस पर यहां पर एंगल एक्स ले रहा हूं, तो साइन एक्स बराबर क्या होता है, साइन होता क्या है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस के बराबर। तो परपेंडिकुलर कितना हुआ, बी हुआ, ठीक है, और हाइपोटेनस कितना हुआ, ओपी, जो कि हमारे पास वन है, तो बी अपॉन वन बना। तो साइन एक्स बराबर बी, और बी एक्चुअल में क्या है, बी को ध्यान से समझना, बी हमारा बी नहीं है, बी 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 थोड़ी है, बी हमारा वाई कोऑर्डिनेट है। बी क्या है बेटा, बी तो हमारा वाई कोऑर्डिनेट है। ए हमारा क्या है, ए कुछ नहीं, ए हमारा एक्स कोऑर्डिनेट है, ठीक है, ए हमारा एक्स कोऑर्डिनेट। तो अब थोड़ी सी बात ध्यान समझना, साइन एक्स बराबर perpendicular upon hypotenuse B by one, तो इसका मतलब क्या हुआ कि साइन एक्स इक्वल टू होगा बी, और बी मतलब कि वाई कोऑर्डिनेट। तो आज से इस चीज को दिमाग में रखेंगे कि साइन एक्स बराबर क्या होगा, वाई कोऑर्डिनेट। साइन क्या होता है, वाई कोऑर्डिनेट होता है, पक्का। तो साइन एक्स बराबर वाई कोऑर्डिनेट, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, अगली बात जल्दी से मुझे बताओ कमेंट सेक्शन में कि कॉस एक्स बराबर क्या होगा, कॉस एक्स बराबर क्या होगा, <clears throat> बोलो जी बोलो, कॉस एक्स बराबर क्या होगा, बेस अपॉन हाइपोटेनस। तो मतलब बेस तो यहां पर ए हुआ, ठीक है, तो बेस यहां पर लिखा ए, हाइपोटेनस क्या हुआ, ओपी, जो कि कितना हुआ, वन हुआ। तो कॉस एक्स बराबर A by one, A by one मतलब कि ए बाई वन का मतलब क्या हुआ, ए, तो इसका मतलब हुआ यह आपका एक्स कोऑर्डिनेट के बराबर है।
ठीक है, एक्स कोऑर्डिनेट के बराबर। तो अब यहां से एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज नोट कर लेना, साइन एक्स बराबर y कोऑर्डिनेट, कॉस एक्स बराबर एक्स कोऑर्डिनेट, कॉस एक्स बराबर एक्स कोऑर्डिनेट। क्लियर है? बात समझ में आई कि नहीं आई? बोलो हाँ या ना। क्लियर है? बहुत ही बढ़िया। तो बच्चों अगर ये चीज तुम्हें समझ में आ गई है तो अब बताओ tan x बराबर क्या होगा? ये भी बता सकते हो कि सर जी tan x बराबर होगा किसके? Y कोऑर्डिनेट अपॉन में x कोऑर्डिनेट, मतलब कि आपका b बाई ए, मतलब कि b upon a। It means कि y कोऑर्डिनेट, y कोऑर्डिनेट अपॉन में आपका x कोऑर्डिनेट। हुई बात की नहीं? क्लियर है? तो tan x बराबर y coordinate upon x coordinate, ये बात क्लियर है? बहुत ही बढ़िया। तो अब जरा ध्यान से समझो, अगर मैं तुमसे पूछूं कि सर आप मुझे बताइए कि साइन जीरो डिग्री की वैल्यू जीरो क्यों होती थी। अब क्वेश्चन है, सर हमने पढ़ा था दसवीं क्लास में कि साइन जीरो डिग्री की वैल्यू, साइन जीरो डिग्री की वैल्यू जीरो होती थी, लेकिन सर पता नहीं चला था कि जीरो क्यों होती थी। तो अब पता चलेगा कि देखो जीरो डिग्री मतलब कि पॉइंट ए को देखो, ओ ए को देखो, अगर मैं ये देखूं तो ये जो ओ ए है ये एक्स एक्सिस के साथ में कितना एंगल बना रहा है, जीरो डिग्री का एंगल बना रहा है। ठीक है, ओ ए हमारा एक्स एक्सिस के साथ में तो कुछ नहीं है, बिल्कुल एक्स एक्सिस के बराबर, मतलब कि जीरो डिग्री एंगल। तो पॉइंट ए का कोऑर्डिनेट है वन कॉमा जीरो। तो मैंने क्या बोला था कि साइन एक्स होता है किसके बराबर, वाई कोऑर्डिनेट के। तो यहां पर वाई कोऑर्डिनेट क्या है, जीरो है, इसलिए देखो वन कॉमा जीरो में साइन एक्स बराबर जी, साइन जीरो डिग्री की वैल्यू जीरो आएगी, पक्का। अब बताना, बहुत ही बढ़िया, कॉस जीरो की वैल्यू क्या होगी? कॉस जीरो, कॉस जीरो डिग्री बोल देते हैं, ठीक है। कॉस जीरो डिग्री की वैल्यू बताओ, कॉस जीरो डिग्री क्या होता है? कॉस होता है तुम्हारा एक्स कोऑर्डिनेट के बराबर, किसके बराबर? एक्स कोऑर्डिनेट के बराबर। तो यहां पर एक्स कोऑर्डिनेट क्या है, जीरो डिग्री के केस में वन, तो कॉस जीरो डिग्री की वैल्यू वन होती थी, होती थी कि नहीं होती थी भाई बताओ जल्दी से, पक्का कंफर्म क्लियर है? चलिए और आगे बढ़ते हैं। टेन जीरो डिग्री की वैल्यू बताइए, tan zero degree, tan zero degree क्या होता था? टेन जीरो डिग्री मतलब कि वाई कोऑर्डिनेट अपॉन में एक्स कोऑर्डिनेट, मतलब कि zero by one, zero by one, तो जीरो बाई वन कितना आता था, जीरो। तो टेन जीरो डिग्री की वैल्यू जीरो होती थी।
ये बात क्लियर है? चलिए अब बताइएगा, जीरो डिग्री का फंडा समझ में आया कि साइन जीरो जीरो क्यों होता था, कॉस जीरो डिग्री की वैल्यू वन क्यों होती थी और टेन जीरो डिग्री की वैल्यू जीरो क्यों होती थी, ये क्लियर हो गया। अब देखना, अब इसी में तुमसे मैं पूछता हूं, बताओ साइन 90 डिग्री की वैल्यू कितनी होगी? साइन 90 डिग्री की वैल्यू कितनी होगी बताओ जल्दी से। साइन 90 डिग्री की वैल्यू कितनी होगी? देखो 90 डिग्री मतलब कि एक्स एक्सिस से 90 डिग्री एंगल कहां पर पहुंच गए, वाई एक्सिस मतलब कि ओबी पे। क्लियर है? अगर मैं पॉइंट बी के रिस्पेक्ट में देखूं, ओबी एक्स एक्सिस के साथ में 90 डिग्री के एंगल पर है, तो बताओ साइन 90 किसके बराबर होगा? वाई कोऑर्डिनेट, और वाई कोऑर्डिनेट कितना है बी का? 1, तो साइन 90 डिग्री की वैल्यू 1 होती है, पता हो गया। उसके बाद कॉस 90 डिग्री की वैल्यू कितनी होगी? एक्स कोऑर्डिनेट के बराबर, तो एक्स कोऑर्डिनेट कितना है? जीरो, जीरो हो गया, ठीक है। और अगर मैं यहां पर tan 90 डिग्री की बात करूं तो tan 90 डिग्री आपके पास y कोऑर्डिनेट अपॉन में x कोऑर्डिनेट, मतलब कि 1 by zero, that is undefined. क्या होता है? अनडिफाइंड होता है। ओके, अब आगे बढ़ते हैं, 90 डिग्री तक पहुंच गए, ठीक है, आ जाओ। अब मैं अगर यहां से चला था इधर पे पहुंच गया, ठीक है, ये कितने एंगल पर है? ये पूरा एंगल अगर आप ध्यान से देखो, ये पूरा, ये पूरा एंगल आपके पास 180 डिग्री हो गया। कितना हो गया? 180 डिग्री। तो 180 डिग्री पे आ जाते हैं, तो बताइएगा, हाँ जी, साइन 180 डिग्री की वैल्यू कितनी होगी? साइन 180 डिग्री की वैल्यू देखो, 180 डिग्री मतलब कि ओसी, ओसी एक्स एक्सिस के साथ में 180 डिग्री का एंगल बना रहा है, तो इसका वाई कोऑर्डिनेट कितना है? जीरो, मतलब कि साइन 180 डिग्री की वैल्यू जीरो होगी। क्लियर है? और कॉस 180 डिग्री की बात करूं तो कॉस 180 डिग्री की वैल्यू आपके पास कितनी हो जाएगी? ये कितना है? एक्स कोऑर्डिनेट, एक्स कोऑर्डिनेट कितना है? माइनस वन, तो कॉस 180 डिग्री की वैल्यू माइनस वन के बराबर, पक्का। और इसके बाद tan 180 डिग्री की बात करते हैं तो tan 180 डिग्री की वैल्यू कितनी हो जाएगी? वाई कोऑर्डिनेट अपॉन में एक्स कोऑर्डिनेट, मतलब कि zero upon minus one, that is zero. Clear है? तो tan 180 डिग्री की वैल्यू जीरो निकल करके आ गई। आई बात समझ में? क्लियर है? आगे चलते हैं। अब अगर मैं यहां से चलूं और इधर पे पहुंच जाऊं, इतने एंगल घूम के, कितना? 270 डिग्री पे, तो अगर मैं ओडी की बात करूं, ओडी OX यानी कि एक्स एक्सिस के साथ में पॉजिटिव डायरेक्शन में कितना एंगल बनाएगा? हाँ, एंटी क्लॉकवाइज देखा, सॉरी क्लॉकवाइज देखा जाए तो 90 डिग्री है, लेकिन हम पॉजिटिव एंगल देखें तो 270 डिग्री का एंगल बना रहा है। ठीक है, तो बताइएगा साइन 270 डिग्री की वैल्यू क्या होगी? साइन 270 डिग्री की वैल्यू बताओ। 270 डिग्री यहां पर आ गए घूम के, 270 डिग्री ओडी, डी का वाई कोऑर्डिनेट कितना है? माइनस वन, तो साइन 270 वाई कोऑर्डिनेट है माइनस वन, तो साइन 270 डिग्री की वैल्यू माइनस वन होगी कि नहीं होगी? पक्का, क्योंकि आपको पता चल गया है कि साइन होगा वाई कोऑर्डिनेट, कॉस होगा एक्स कोऑर्डिनेट। बस इस चीज को दिमाग में अपने बैठा लेना है। क्लियर है? चलिए अब इसके बाद कॉस 270 डिग्री की बात करते हैं, तो कितना हो जाएगा? एक्स कोऑर्डिनेट कितना है? जीरो, तो मतलब ये जीरो हो गया। अब अगर मैं यहां पर tan 270 की बात करूंगा तो tan 270 कितना हो जाएगा? tan 270 डिग्री मतलब कि minus one upon zero, that is undefined. कितना हो गया? अनडिफाइंड। देख रहे हो कितने प्यार से बबुआ हम 90 के बाद 180, 180 के बाद 270 तक आ गए। अच्छा, अब इतना घूम लिया है तो बाबूजी थोड़ा सा और घुमा दो, यही बोलोगे ना, है ना, एक चक्कर और लगवा दो, तो एक चक्कर पूरा कर लेते हैं। ठीक है, अब एक चक्कर पूरा करते हैं, यहां तक तो पहुंचे गए थे, तो बाबूजी थोड़ा सा और आगे चल लेते हैं, मतलब कि पूरा 360 रोटेट करके आए, यहां से चले, पूरा एंगल घूम के वापस से इधर पे आ गए। ठीक है, तो अब आपसे मैं वापस से पूछूंगा कि साइन, समझना, साइन 360 डिग्री, साइन 360 डिग्री बताओ कितना होगा? वापस से घूम के ए पर आ गए, है ना, अगर देखें घूम के वापस से ए पर आ गए, ओ ए से चले थे, पूरा घूमे इधर ही पे आ गए, मतलब कुछ ऐसी बात, यहां से है, घूमे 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 वापस से है, तो ओ ए पर वापस से आ गए। तो बताओ वापस से साइन 360 डिग्री की वैल्यू वापस से जीरो, कॉस 360 डिग्री की वैल्यू क्या हो जाएगी? कॉस 360 डिग्री की वैल्यू 1, ठीक है, और tan 360 डिग्री की वैल्यू कितनी हो जाएगी? जीरो। आई बात समझ में? अब क्या देखा आपने भाई, घूम फिर करके पृथ्वी तो गोल है और सर्किल भी गोल है, तो अब क्या होगा, तुम और एंगल बढ़ाते चले जाओ, है ना, तुम घूमते चले जाओ, यहां से फिर आगे जाओ, फिर घूमते जाओ, फिर घूमते जाओ, घूम घूम करके, घूम घूम करके तुम वापस तो इसी के अंदर घूमते रहोगे, यानी कि एंगल तुम बड़ा करते जा रहे हो, लेकिन वैल्यूज तुमको जो मिल रही है वो इसी की रेंज में ही मिल रही है। ठीक है, वैल्यूज तो चेंज नहीं हो रही। अब 360 में तुम वापस 90 ऐड कर दो, 90 मतलब कि फिर से इतना आगे चल के, समझ रहे हो, समझ रहे हो, 360 से वापस से 90 ऐड कर दो, तो 360 में 40 ऐड किया तो 400 और फिफ्टी, चार सौ पचास, ठीक है, 450 हो गया। साइन 450 डिग्री की वैल्यू क्या होगी? साइन 450 डिग्री की वैल्यू वापस से वन हो जाएगी। कॉस 450 डिग्री की वैल्यू जीरो, फिर से भी कहानी होगी ना, उसमें वापस से घूम रहे हो। मतलब कि अब अगर आप इस एंगल पर घूमते रहो घूमते रहो तो हमारी वैल्यूज रिपीट करने लग जाती हैं। इसलिए हम क्या बोलते हैं कि trigonometric functions are periodic functions. Periodic functions उनको बोलते हैं जो अपनी वैल्यूज को एक इंटरवल के बाद रिपीट करने लग जाते हैं। जैसे कि ये 2 पाई इंटरवल के बाद देखोगे तो वैल्यू को रिपीट कर रहे हैं। साइन फंक्शन 2 पाई इंटरवल के बाद, 2 पाई का मतलब समझे ना, 2 पाई रेडियन और डिग्री का डिफरेंस तो पता चल गया ना कि रेडियन और डिग्री में क्या रिलेशन है। तो यहां पर इसको ऐसे समझ लो, साइन 0 डिग्री बोलो या साइन 0 रेडियन, यहां पर 90 डिग्री बोलो या पाई बाई टू, दोनों लिख देता हूं, समझे ना। इसको तुम चाहो तो साइन पाई बाई टू लिख सकते हो, इसको भी कॉस पाई बाई टू लिख सकते हो, उसको भी टेन पाई बाई टू लिख सकते हो। यहां पर यह आपका साइन पाई है, यह आपके पास कॉस पाई है, यह आपके पास टेन पाई है। डिग्री और रेडियन के बीच में रिलेशन 270 डिग्री मतलब कि sine 3 pi by two, cos 3 pi by two, tan 3 pi by two, ठीक है। और यहां पर 360 डिग्री का मतलब क्या हुआ, साइन 2 पाई मतलब कि कॉस 2 पाई और नीचे पे टेन 2 पाई। आई बात समझ में? तो 0 pi by two, pi 3 pi by two, 2 pi, 2 pi के बाद 3 पाई, 4 पाई, 5 पाई, 6 पाई, है ना, pi by two, 3 pi by two, 5 pi by two, 7 pi by two, मतलब प्रोसेस आपकी पूरी की पूरी चलती रहेगी, ठीक है। तो ये सारा का सारा हमारा इस यूनिट सर्किल ने इतनी सारी कहानी बता दी, क्लियर है। अब देखो यही सर्किल तुम्हें एक बात और बता रहा है, तुम्हें पता है कि ए क्या है, ए तुम्हारा बराबर है कॉस एक्स के, ठीक है। बी क्या है तुम्हारे पास, साइन एक्स के बराबर है, और A square plus B square one है। तो ध्यान से समझना, अगर A square plus B square one है तो ए क्या है, cos square of x, A square, B square का मतलब sine square of x equal to one. तो यही तो एक आइडेंटिटी तुमने पढ़ी थी नाइन्थ, टेंथ क्लास में कि cos square x plus sine square x की वैल्यू वन होती है। क्यों होती है वन, पता चला?
पता चला क्यों वन होती है? इसलिए क्योंकि आपने देखा यूनिट सर्किल जो पूरी की पूरी कहानी तुमने देखी थी वही चीज है। बस क्या है कि टेंथ तक हमको थोड़ा सा आधा अधूरा पढ़ाया जाता है, और ऐसा नहीं कि गलत है वो, इसलिए कि भाई अभी जो चीज जिस वक्त पे तुम्हारे लिए जानना जरूरी है, ठीक है, वो उस वक्त पे उतना ही बताया जाएगा, है ना। एक बहुत ही अच्छी सुंदर मूवी आई थी, ठीक है, आ, सलमान खान है, गॉड तुस्सी ग्रेट हो, याद है? देखी किसी ने? तो उसमें कहते हैं ना कि सलमान खान कहता है कि भगवान, अगर मैं भगवान होता तो मैं ये कर देता, वो कर देता, ये वो ये, ऐसी ऐसी बातें करता है, ठीक है। लेकिन फिर क्या होते हैं, भगवान जी की एकदम सटक जाती है, वो कहते हैं ले भाई बन जा तू भगवान, और चला। <laughs> एक दिन में सारी कहानी गड़बड़। तब वो एक लाइन बोलता है कि जिस जिसको जितना जितना दिया है आपने उसके लिए उतना ही जानना समझना इंपॉर्टेंट है। तो वही चीज है कि जितना आपके टेंथ क्लास के सिलेबस में था उतना ही आपके लिए समझना इंपॉर्टेंट था। अब जो चीज इलेवेंथ में है उतनी ही आपके लिए समझना इंपॉर्टेंट है। ट्वेल्थ में जाओगे तो एक स्टेज बाय स्टेज हम आगे पर चीजों को सीखते चले जाते हैं। इसलिए लर्निंग एटीट्यूड हमेशा अपने अंदर से रखना, क्योंकि ज्ञान अपार है। ज्ञान को आप ये सोचें कि मैं एक दिन में दो दिन में पूरा का पूरा ले लूं, नहीं होता बेटा ऐसा, ठीक है। बहुत सारे बच्चे ये गलती करते हैं कि इलेवेंथ क्लास में डिमोटिवेट होकर बैठ जाते हैं कि यार मेरे से ये चीज नहीं बननी, मेरे को इतना नहीं बनना, सिलेबस इतना सारा है, मैं कैसे करूंगा कैसे करूंगा। बहुत सारे बच्चे सोचते हैं आखिरी के एक महीने पढ़ लेंगे, जब टेंथ क्लास में थे तो एक महीने में मेरे पंचानवे परसेंट आ गए थे पढ़ के, इलेवेंथ में भी आ जाएंगे। बेटा अब देखो ना, ज्ञान बढ़ता जा रहा है, अब ज्ञान बढ़ता जा रहा है ना, तो दिमाग ना फिर ये मत सोचो कि एक महीने में सब एब्जॉर्ब कर लेगा। दैट्स वाई हम कह रहे हैं कि अभी से पढ़ाई करना स्टार्ट कर दो, ये तुम्हारे लिए अभी जानना जरूरी है, अभी से स्टार्ट कर दो। थोड़ा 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 पढ़ोगे, स्टेप बाय स्टेप चीजें क्लियर रहेंगी। अब सोचो यही वीडियो अगर मैं पेपर के टाइम बना रहा होता एक महीने पहले, दो महीने पहले, तो क्या मैं इतना डिटेल में तुम्हें समझाता, एकदम घुस घुस करके गहराई से नहीं समझाता ना। क्यों? क्योंकि उस टाइम पर मुझे सिर्फ वो चीजें बतानी है जो तुम बस जान लो, खत्म, गहराई में कुछ नहीं। अभी क्या है, घुस करके बता रहे हैं, समझ रहे हैं कि ये ऐसे हुआ, ये ऐसे हुआ, ये ऐसे हुआ, ताकि तुम फील करो कि अच्छा ये हो रहा है, ऐसे बन रही है, ठीक है। दैट्स वाई इसलिए कहते हैं कि थोड़ा सा पहले पढ़ने का मतलब ये होता है आप चीजों को गहराई में समझ जाते हैं, ठीक है। चलिए, तो cos square x plus sin square x equal to one होता है, ये बात क्लियरली समझ में आ गई कि नहीं आ गई मेरे हाँ या ना, फटाफट से बताइए, ठीक है। चलिए, <clears throat> अब देखो तो ये चीज हो गई, तो अब यहां से ये टेबल तुम्हारे लिए बन गई, ठीक है। अब इस टेबल को देखो, यहां तक तो तुम्हें पता था, है ना, ये तो घर की मुल्की दाल बराबर, यहां से लेकर के और पाई बाई टू तक, यहां तक तो तुमने दसवीं क्लास में पढ़ा था, ठीक है। मैंने बोला था ना भूल जाओ, वापस से याद करो, नालायक हो, मेरी बात मान ली तुमने, भूल गए। देखो यहां तक तो तुमने ऑलरेडी पढ़ा था टेंथ क्लास में कि साइन जीरो डिग्री, समझ रहे हो, या फिर जीरो रेडियन बोलो, है ना, पाई बाई सिक्स, समझ लेना इसको। पाई बाई सिक्स का मतलब कितना होता है, thirty degree. Pi by four का मतलब कितना होता है, forty five degree. Pi by three का मतलब कितना होता है, sixty degree. Pi by two का मतलब कितना होता है, नाइंटी डिग्री। कंफ्यूज मत होना। पाई का मतलब कितना होता है, one eighty degree. Three pi by two मतलब कि टू सेवेंटी डिग्री। टू पाई मतलब कि थ्री सिक्सटी डिग्री। क्लियर है? चलिए तो इसको फटाफट से नोट कर लीजिए, पक्का क्लियर? चलो अब ना तुमसे बहुत इंपॉर्टेंट चीजें पूछने वाला हूं। वो इंपॉर्टेंट चीजें क्या है, ध्यान से समझना, ठीक है। ये टेबल तो समझ गए है ना, अब थोड़ा सा ज्ञान को और बढ़ाते हैं, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान समझना। आपको पता है कि साइन जीरो की वैल्यू जीरो है, ठीक है। ऐसे समझना, ये पॉइंट ए है वन कॉमा जीरो पे, और ये हमारा यूनिट सर्कल था। बहुत सुंदर सर्कल बनाता हूं मैं, लग रहा होगा, है ना। चलिए ओ ए, अब देखना, उसके बाद यहां पर आ गए, मतलब कि साइन पाई, पाई मतलब कितने, यहां पर आ गए। यहां पर क्या हो गया, ये पॉइंट कितना हुआ, माइनस वन कॉमा जीरो, तो ये साइन पाई की वैल्यू जीरो। घूम करके इधर पे आ गए, मतलब कि साइन टू पाई की वैल्यू वापस से जीरो, आगे पर वापस से साइन थ्री पाई, यहां से घूम के फिर इधर पे पहुंच गए, साइन थ्री पाई की वैल्यू जीरो, फिर घूम करके फिर इधर आ गए साइन फोर पाई। अब तुम देख सकते हो यहां पर एक चीज ऑब्जर्व कर पा रहे हो कि sine zero pi, one pi, two pi, three pi, four pi, five pi, six pi, ठीक है, साइन फोर पाई की वैल्यू जीरो, साइन फाइव पाई की वैल्यू जीरो। तो यहां से एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट क्या निकल के आ रहा है कि साइन ऑफ एन पाई हमेशा जीरो होता है where n belongs to integers. अगर एन आपका कोई भी इंटीजर है, है ना, एन यहां पर जीरो ले लो, वन ले लो, टू ले लो, थ्री ले लो, minus one, minus two, minus three, वो भी ले लो। अभी निगेटिव एंगल के लिए भी समझा दूंगा, बट अगर आप ध्यान समझो तो साइन एन पाई हमेशा जीरो के बराबर आएगा, ठीक है। पाई का कोई भी मल्टीपल ले लो, पाई ले लो, टू पाई ले लो, थ्री पाई ले लो, फोर पाई ले लो, फाइव पाई ले लो, सिक्स पाई ले लो, सेवन पाई, पाई का कोई भी मल्टीपल लो, लेकिन इंटीग्रल मल्टीपल मतलब कि इंटीजर मल्टीपल हो तो वो हमेशा जीरो होता है। क्लियर है? तो साइन एन पाई बराबर जीरो, ये बड़ा इंपॉर्टेंट रूल है। अब देखना यहां पर वापस से देखना, ठीक है। अब इस सर्किल में, ठीक है, ये क्या है आपका पाई बाई टू, ये क्या है आपका थ्री पाई बाई टू, ठीक है। कॉस पाई बाई टू की वैल्यू कितनी होगी, क्योंकि ये पॉइंट हमारे पास कितना है आपका जीरो कॉमा वन, जीरो कॉमा, चलिए हाँ जी, cos pi, cos pi by two की, सॉरी कॉस पाई बाई टू नहीं, ये तो हो गया, हाँ कॉस पाई बाई टू की बात करते हैं। बताइए कॉस पाई बाई टू क्या होगा? कॉस पाई बाई टू मतलब कि एक्स कोऑर्डिनेट कितना होगा? Zero. Cos three pi by two, cos three pi by two कितना होगा? एक्स कोऑर्डिनेट, इसका भी यहां पर भी देखो ना, एक्स कोऑर्डिनेट तो आपका इधर भी जीरो होगा। अब इसी तरीके से यहां से वापस पहुंच गए, कॉस फाइव पाई बाई टू ये भी zero, cos seven pi by two ये भी जीरो, यानी कि कॉस जब जब आपका पाई बाई टू का ऑड मल्टीपल यानी कि टू एन प्लस वन देख सकते हो, one pi by two, three pi by two, five pi by two, seven pi by two, यानी कि कॉस जब जब पाई बाई टू का ऑड मल्टीपल होगा तब तब हमको जीरो मिलेगा। क्लियर है? कॉस जब जब पाई बाई टू का ऑड मल्टीपल होगा तब तब हमको क्या मिलेगा? जीरो मिलेगा। क्या मिलेगा? जीरो मिलेगा। फिर से बोलो क्या मिलेगा? जीरो। तो ये चीज नोट कर लेना, साइन एन पाई, साइन अगर पाई का मल्टीपल है, इंटीजर मल्टीपल है तब जीरो है। कॉस अगर पाई बाई टू का ऑड मल्टीपल है, मतलब कि pi by two, three pi by two, five pi by two, seven pi by two, तो वो जीरो होता है। क्लियर है? आई बात समझ में? पक्का? चलिए, तो ये बेसिक सी चीज यहां पर हमको समझ में आई कि नहीं आई? बोलो हाँ या ना। चलो, तो ये हमने समझ लिया। अब हम आगे बढ़ते हैं, साइन ऑफ Trigonometric Functions की बात करते हैं। Trigonometric functions की साइन कैसे होते हैं, तो एक छोटी सी बात से समझना। ये क्या है? चक्रव्यूह, मतलब कि यूनिट सर्किल, ठीक है। और यहां पर ये हो गया इसका एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, ठीक है। This one is x axis और this one is sorry x dash, ये हो गया आपके पास वाई एक्सिस और ये हो गया आपके पास वाई डैश, ठीक है। एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस। अब आप बताइए, आपको पता है कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में ये क्या होता है? फर्स्ट क्वाड्रेंट होता है। ये आपके पास सेकंड क्वाड्रेंट होता है, ये वाला थर्ड क्वाड्रेंट होता है और इसको हम फोर्थ क्वाड्रेंट बोलते हैं, ठीक है।
फर्स्ट क्वाड्रेंट में मतलब कि इस वाले पोर्शन में जितने भी पॉइंट होंगे, ठीक है, उनका एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट दोनों ही पॉजिटिव होगा, ठीक है। एक्स कोऑर्डिनेट भी पॉजिटिव, वाई कोऑर्डिनेट भी पॉजिटिव, पता है आपको, ठीक है। अच्छा, इस वाले पोर्शन में जितने भी पॉइंट्स होंगे उनका एक्स तो निगेटिव होगा लेकिन वाई पॉजिटिव होगा, एक्स निगेटिव वाई पॉजिटिव। तीसरे क्वाड्रेंट यानी कि इस वाले पोर्शन में जितने भी पॉइंट होंगे एक्स भी निगेटिव वाई भी निगेटिव, दोनों ही निगेटिव होगा। और फोर्थ क्वाड्रेंट में अगर हम देखें तो फोर्थ क्वाड्रेंट में इस वाले पोर्शन में एक्स तो आपके पॉजिटिव वाई निगेटिव, तो प्लस कॉमा माइनस ये हो गया। आपको पता है कि साइन एक्स क्या होता है, आपका वाई कोऑर्डिनेट, ठीक है, और कॉस एक्स क्या होता है हमारे पास, एक्स कोऑर्डिनेट के बराबर। ये तो क्लियर है। तो बताइए भैया, पहले क्वाड्रेंट में, फर्स्ट क्वाड्रेंट में जितने भी पॉइंट्स होंगे, यानी कि जीरो से लेकर के पाई बाई टू तक में इस एंगल के बीच में जितनी भी वैल्यूज आएंगी साइन या कॉस की, ठीक है, वाई कोऑर्डिनेट हमेशा पॉजिटिव, एक्स कोऑर्डिनेट भी हमेशा पॉजिटिव। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आपका <clears throat> साइन भी पॉजिटिव कॉस भी पॉजिटिव, क्लियर है। तो टेन भी तो पॉजिटिव ही होगा, मतलब कि y अपॉन एक्स, कॉट भी तो पॉजिटिव ही होगा, मतलब कि x अपॉन वाई, कॉसेक भी तो पॉजिटिव होगा, मतलब कि <clears throat> वन अपॉन वाई, और सेक भी तो पॉजिटिव होगा, मतलब कि वन अपॉन एक्स, ठीक है। है तो रेसिप्रोकल ही ना, कॉसेक है साइन का, सेक है कॉस का, और टेन है कॉट है टेन का, ठीक है। तो अगर साइन और कॉस हमारे पॉजिटिव है फर्स्ट क्वाड्रेंट में, तो उनके रेसिप्रोकल या उनका रेशियो वो भी तो पॉजिटिव होगा। इसका मतलब क्या हुआ कि पहले क्वाड्रेंट में, फर्स्ट क्वाड्रेंट में सारे के सारे Trigonometric Functions की वैल्यू पॉजिटिव होती है। यहां पर लिख दूंगा ऑल पॉजिटिव, सारे के सारे यहां पर पॉजिटिव होते हैं, ऑल पॉजिटिव। क्लियर है, पक्की बात। चलिए अब आते हैं सेकेंड क्वाड्रेंट में। सेकेंड क्वाड्रेंट में आप देख सकते हैं कि y कोऑर्डिनेट साइन होता है और x कोऑर्डिनेट आपका कॉस होता है। तो देखो Y coordinate second quadrant में क्या है? पॉजिटिव। इसका मतलब सेकंड क्वाड्रेंट में पाई बाई टू से पाई एंगल के बीच में जितनी भी वैल्यूज आएंगी, ठीक है, साइन हमेशा पॉजिटिव, साइन पॉजिटिव। अगर साइन पॉजिटिव है तो उसका रेसिप्रोकल कॉसेक भी तो पॉजिटिव होगा, तो साइन और कॉसेक आपके पॉजिटिव होंगे, ठीक है। बट कॉस आपका निगेटिव, क्योंकि एक्स कोऑर्डिनेट यहां पर निगेटिव होता है। कॉस निगेटिव तो टेन भी निगेटिव, टेन निगेटिव तो कॉट भी निगेटिव, सेक भी निगेटिव, सारे निगेटिव हो जाएंगे। तो मतलब कि सेकंड क्वाड्रेंट में साइन और कॉसेक बस आपके पॉजिटिव होते हैं। क्लियर है? साइन और कॉसेक बस आपके पॉजिटिव होते हैं। थर्ड क्वाड्रेंट में आ जाते हैं, तीसरे क्वाड्रेंट में, ध्यान से समझिएगा, तीसरे क्वाड्रेंट में क्या दिख रहा है? हम्म, ठीक है, तीसरे क्वाड्रेंट पे अगर आप देखो तो यहां पर x भी निगेटिव, y भी निगेटिव, मतलब कि साइन भी निगेटिव, कॉस भी निगेटिव। अगर साइन और कॉस दोनों निगेटिव हैं तो टेन जो कि इनका रेशियो होता है, negative upon negative becomes positive, इसलिए थर्ड क्वाड्रेंट पे टेन पॉजिटिव होगा। और अगर टेन पॉजिटिव है तो टेन का रेसिप्रोकल यानी कि कॉट भी पॉजिटिव होगा, क्योंकि निगेटिव अपॉन निगेटिव पॉजिटिव होता है। पक्की बात है, है ना? Minus two upon minus three कितना बनेगा? टू बाई थ्री, है ना? चलो अब इसके बाद फोर्थ क्वाड्रेंट की बात करते हैं। तो फोर्थ क्वाड्रेंट पे एक्स कोऑर्डिनेट पॉजिटिव रहेंगे, वाई नेगेटिव। तो मतलब कि कॉस होता है एक्स कोऑर्डिनेट, यानी कि कॉस आपका यहां पर पॉजिटिव रहेगा। कॉस पॉजिटिव रहेगा तो कॉस का रेसिप्रोकल वो भी पॉजिटिव रहेगा, ठीक है। तो कॉस और सेक यहां पर पॉजिटिव। फिर क्या होगा? इसका मतलब ये हुआ कि जो बात बचे खुचे हमारे हैं, यानी कि टेन, साइन, कॉट, क्योंकि वो तो रेशियो से, तो पॉजिटिव अपॉन निगेटिव निगेटिव, तो बाकी सारे निगेटिव। तो यहां से यह बात पता चलती है कि पहले क्वाड्रेंट में सभी Trigonometric Functions पॉजिटिव होते हैं, दूसरे क्वाड्रेंट में साइन और कॉसेक बस पॉजिटिव होते हैं, तीसरे क्वाड्रेंट में टेन और कॉट बस पॉजिटिव होते हैं, और चौथे क्वाड्रेंट में कॉस और सेक आपके पॉजिटिव होते हैं। ये बात क्लियर है? बहुत बढ़िया। अब इसको एक ट्रिक से याद कर लो, ठीक है। वो ट्रिक क्या है बच्चों? वो ट्रिक है ए सनम तेरी कसम, ए सनम तेरी, सॉरी तेरी कसम नहीं, तेरी चुनरिया, ए सनम तेरी चुनरिया। तो ए से क्या बनता है? ए से मतलब है ऑल, एस से बनता है साइन, और साइन का रेसिप्रोकल मतलब कि कॉसेक, टी से बनता है टेन और टेन का रेसिप्रोकल कॉट, सी से बनता है कॉस और कॉस का रेसिप्रोकल सेक। तो इस तरीके से याद कर लो, ए सनम तेरी चुनरिया, है ना। और गाने याद रखना, तेरी चुनरिया दिल ले गई। तो अब अरे गाना नहीं गा रहा हूं, समझा रहा हूं, ठीक है, आ जाओ। तो इस तरीके से तुम इस चीज को याद भी कर सकते हो, और बहुत सारे बच्चे अलग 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 तरीके से याद करते हैं, मुझे पता है, वो भी सही है, ठीक है। बहुत सारे ऐसे तरीके हैं, है ना, <clears throat> तो जो भी आप चाहो वो कंसीडर कर सकते हो, जो तुम्हें याद रहे, ठीक है। ओके, थक गया मैं बोलते बोलते, मैंने आज इतनी जोश और एनर्जी में पढ़ाया है, आप देख सकते हैं कि हाँ, हालांकि अभी बहुत ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, लेकिन मतलब पूरी ताकत लगा करके मेरे गले की नसें खिंच जाती हैं। बच्चे कहते हैं सर ये गले में आपकी नसें क्यों दिखती हैं? मतलब ठीक है, ताकत ज़्यादा दे देता हूँ गले पे अपनी, ठीक है। तो ये तुम्हारे पास छोटा सा चार्ट है जहां पर तुम इस चीज को अच्छे तरीके से देख सकते हो, ठीक है जी। आ गई समझ में? पक्का क्लियर? बोलो हाँ या ना। देखो यार, देख रहे हो लेक्चर ना, तो लेक्चर के नीचे कमेंट जरूर करके जाना, क्योंकि कमेंट से मुझे मिलता है फीडबैक कि भैया मेरा पढ़ाया कितना समझ में आया, क्योंकि मैंने अपना 100% दिया है इस लेक्चर को बनाने में। अब मुझे पता तो चले कि मैंने जो 100% दिया वो तुम्हें कितना समझ में आया। मेरा 100% तुम्हारा 10% हो सकता है, 20 हो सकता है, 30 हो सकता है। मतलब मैंने तो पढ़ाया लेकिन तुम्हें सिर्फ 10% समझ में आया या 20% आया। तो वो चीजें ना तुम जब तक कमेंट में नहीं लिख करके बताओगे, मतलब मैं शायद उस चीज को क्रैक नहीं कर पाऊं। अदरवाइज क्या हो, मैं समझूंगा कि ये चीज यहां पर समझ नहीं आई है तो उसको ऐसे एक्सप्लेन करूं तो शायद समझ में आ जाए। तो वो चीज ना एक प्रोसेस है जो कि करनी पड़ती है, तो वो प्रोसेस तुम्हारे वजह से ही पॉसिबल है। तो तुम लोग बस शेयर करना, कमेंट करके मुझे जरूर से बताना कि सर ये चीज है। बाकी अपने दोस्तों से भी कहना कि वो भी कमेंट करें, वो भी लेक्चर देखें, वो बताएं, ठीक है, तो और मजे आएंगे। चलिए, तो यहां पर देख सकते हो आप लोग, फर्स्ट में सारे पॉजिटिव, सेकंड में साइन और कॉसेक बस पॉजिटिव, बाकी सारे निगेटिव। थर्ड में टेन और कॉट बस पॉजिटिव, बाकी सारे निगेटिव। फोर्थ में कॉस और सेक बस पॉजिटिव, बाकी सारे निगेटिव, ठीक है। चलिए अब आते हैं trigonometric functions of negative angle. हाँ जी भाई, आ जाइए, निगेटिव एंगल के लिए बात करते हैं। अभी तक क्या था, हम हमेशा पॉजिटिव एंगल्स के लिए pi by two, three pi by two, four pi by two, सब पॉजिटिव एंगल के लिए चल रहा था, ठीक है। अब हम बात करेंगे निगेटिव एंगल्स के लिए। निगेटिव एंगल का मतलब समझते हो ना, जब हम एंगल को <clears throat> एंटी क्लॉकवाइज मेजर करते हैं, मतलब कि ऐसे यूँ एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन मेजर करते हैं तो उसको पॉजिटिव बोलते हैं। लेकिन अगर हम एंगल को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मेजर करें, मतलब क्लॉकवाइज डायरेक्शन मेजर करें क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो उसको हम निगेटिव एंगल बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको? हम आपका निगेटिव एंगल बोलते हैं। ठीक है जी, चलिए चले कहां चले बताओ, यहां पे आओ। देखो सब कुछ सेम है, सर्किल वही है, one comma zero, zero comma one, minus one comma zero और जीरो कॉमा माइनस वन। बस अंतर क्या है, अभी हमने एक ट्राइंगल बनाया था, ऊपर पे point P A comma B लिया था, y coordinate upon x coordinate, ठीक है, बी अपॉन ए और ये वन, ठीक है। अब क्या किया, इस पॉइंट पी का, इस पॉइंट पी का इमेज फोटो है ना, पानी रखा, पानी के ऊपर देखोगे ऐसे तुम्हारी फोटो एकदम उतने नीचे नजर आएगी, ठीक है। तो इसकी इमेज तुमने एक्स एक्सिस के रिस्पेक्ट में ली, तो ये जो point P A comma B है, इसकी इमेज आपके पास क्यू बन रही है। क्या बन रही है? इसकी इमेज आपके पास क्यू बन रही है। क्यू मतलब कि क्यू, क्यू क्वीन वाली क्यू, ठीक है। तो होगा क्या चेंज, एक्स कोऑर्डिनेट तो ए और ए ही रहेगा, लेकिन जो हाइट ऊपर पे पॉजिटिव डायरेक्शन में बी थी, अब वो निगेटिव डायरेक्शन में माइनस बी बन जाएगा। तो क्यू का कोऑर्डिनेट, क्योंकि एक्स पॉजिटिव होता है, वाई निगेटिव होता है फोर्थ क्वाड्रेंट में, तो क्यू के कोऑर्डिनेट ए कॉमा में माइनस बी हो जाएगा, ठीक है। बस, और अगर मैं ये एंगल अगर एक्स मेजर किया है तो इतना ही एंगल तो नीचे देखेंगे, तो ये एंगल माइनस एक्स बोलूंगा। तो ध्यान से समझना, साइन माइनस एक्स बराबर क्या होगा, साइन माइनस एक्स, अब एंगल निगेटिव लिया है यानी कि ये वाला y कोऑर्डिनेट के बराबर, मतलब कि माइनस बी के बराबर, और ये किसके बराबर होगा, this is equal to minus of sine of x, ये हमारे पास minus of sine of x के बराबर है ना, साइन एक्स बराबर बी होगा, ठीक है। तो minus of sine of x बन गया। इसका मतलब है कि साइन माइनस एक्स की value minus of sine x के बराबर होती है, माइनस ऑफ साइन एक्स के बराबर होती है, ठीक है। अब देखिएगा इसके बाद <clears throat> कॉस माइनस एक्स क्या हुआ, एक्स कोऑर्डिनेट के बराबर ए, और कॉस एक्स भी ए के बराबर इक्वल टू कॉस एक्स। तो यहां से क्या बना कि cos of negative angle equal to cos of x equal to cos of x. तो बस साइन ऑफ माइनस एक्स बन जाता है माइनस में साइन एक्स के बराबर, और कॉस ऑफ माइनस एक्स बन जाता है कॉस ऑफ एक्स के बराबर। किसके बराबर? कॉस ऑफ एक्स के बराबर। तो बच्चों अब समझना, टेन ऑफ एक्स क्या बनेगा, टेन ऑफ एक्स जो कि होता है आपके, सॉरी टेन ऑफ माइनस एक्स की बात करूं, टेन ऑफ माइनस एक्स, तो टेन माइनस एक्स बनेगा साइन ऑफ माइनस एक्स बटे में कॉस ऑफ माइनस एक्स के बराबर, मतलब कि माइनस में साइन एक्स बटे में कॉस ऑफ एक्स, तो बन जाएगा माइनस में टेन ऑफ एक्स, ठीक है। तो टेन माइनस एक्स की वैल्यू माइनस में टेन ऑफ एक्स, और इसकी रेसिप्रोकल ले लो, तो साइन का रेसिप्रोकल कॉसेक, तो कॉसेक ऑफ माइनस एक्स भी माइनस कॉसेक एक्स बनेगा। लेकिन कॉस का रेसिप्रोकल होता है सेक, तो sec of minus x equal to sec x बनेगा, sec of minus x equal to sec x बनेगा। और कॉट ऑफ माइनस एक्स, क्योंकि टेन का रेसिप्रोकल होता है कॉट, तो cot of minus x equal to minus में कॉट एक्स बनेगा। पक्का क्लियर? तो ये सारे के सारे sine of negative angle, negative angle के रिस्पेक्ट में Trigonometric Functions की वैल्यू हो गई। क्लियर है? पक्का? बहुत ही बढ़िया। चलिए ये चीज समझ में आ गई, हाँ या ना बोलो, यस और नो, क्लियर? चलिए अब आ जाओ। अब यहां पर एक क्वेश्चन है तुम्हारे लिए, ठीक है। अब तुम्हारी आज की पूरी थ्योरी क्लास खत्म होती है, ठीक है। थ्योरी में बस इतना ही पढ़ना था। अब मैं तुम्हें एक सवाल लगवाऊंगा, उसके बाद तीन सवाल घर को करने को दूंगा, ठीक है। इसलिए आपको होमवर्क डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका होमवर्क पिन होगा, उस होमवर्क वाले क्वेश्चंस को आप जरूर से करिएगा। उसको करने के बाद आपको बिल्कुल भी चीजें अच्छे तरीके से समझ में आ जाएंगी, ठीक है। तो होमवर्क का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डलवा दूंगा। उसके अलावा ये कुछ क्वेश्चंस और करवा रहे हैं और बाकी के क्वेश्चंस करके लाने हैं, ठीक है। चलिए, हाँ, अब, अब प्रॉमिस कर रहा हूं कि लेक्चर्स इतनी लेट नहीं आएंगे, लेक्चर्स अब जल्दी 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 लाऊंगा। स्पेशली Maths के तो मैं गारंटी ले रहा हूं, Maths में लेक्चर्स जल्दी आएंगे, ठीक है। तो Maths भी पढ़नी है ना तो भी ये चैनल बेस्ट है तुम्हारे लिए, ठीक है। चलिए अब find the values of other five trigonometric functions. हमें cos x बराबर माइनस में वन बाई टू गिवन है। क्या गिवन है? Cos x बराबर माइनस में वन बाई टू, और लिखा है कि x lies in the third quadrant. X हमारा तीसरे क्वाड्रेंट में लाई करता है। तीसरा क्वाड्रेंट समझ गए ना? हाँ जी, ये वाला, ये है तीसरा, ठीक है। और तीसरे क्वाड्रेंट में बताइए कौन कौन से Trigonometric Functions पॉजिटिव होते हैं, बताओ। तीसरे क्वाड्रेंट में कौन कौन से Trigonometric Function पॉजिटिव होते हैं और उसके अलावा बाकी सारे नेगेटिव कौन से होते हैं तीसरे क्वाड्रेंट में? तीसरे क्वाड्रेंट में मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरे यार, टेन और कॉट आपके पॉजिटिव होते हैं। ए सनम तेरी चुनरिया, तेरी टी फॉर टेन, तो टेन और कॉट यहां पर क्या होते हैं? पॉजिटिव होते हैं, ठीक है जी। चलिए तो बच्चों अब ध्यान से समझना, थोड़ी देर के लिए इस माइनस साइन को हम भूल जाएंगे, इसलिए क्योंकि हमें पता है कि थर्ड क्वाड्रेंट में है तो बाद में माइनस वाइनस लगा लेंगे, ठीक है। आपको सिर्फ ये समझो कि अगर ये हमारे पास एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है, और ये कोई एंगल आपके पास एक्स है, तो कॉस एक्स क्या होता है? बेस अपॉन हाइपोटेनस। हाइपोटेनस कितना है? टू, पक्का, ये वन ये टू। तो बताइए परपेंडिकुलर क्या होगा? परपेंडिकुलर बनेगा दो का स्क्वायर माइनस में बेस का स्क्वायर, मतलब कि रूट थ्री। तो परपेंडिकुलर कितना बनेगा आपका? रूट थ्री बनेगा। अब बताना साइन एक्स बराबर कितना होगा? साइन एक्स बराबर होगा परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, लेकिन किस क्वाड्रेंट में लाई करता है? थर्ड क्वाड्रेंट में। थर्ड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव होता है कि निगेटिव? निगेटिव। तो साइन एक्स बराबर माइनस में रूट थ्री बाई टू। बहुत ही बढ़िया। टेन एक्स की वैल्यू पूछते हैं, टेन एक्स की वैल्यू, हाँ जी, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ठीक है। थर्ड क्वाड्रेंट में टेन और कॉट तो पॉजिटिव होते हैं, तो टेन एक्स बराबर root three by one positive ही रहेगा। कॉट ऑफ एक्स की वैल्यू बताइए, कॉट क्या होता है? टेन का रेसिप्रोकल, मतलब किसका पलट दो, one upon root three. Clear है? चलिए कॉस तो पता ही है, सेक क्या होगा? सेक होगा आपके पास sec of x, sec of x बताइए इसका रेसिप्रोकल माइनस वन बाई टू का रेसिप्रोकल कितना हो जाएगा? माइनस में टू। और कॉसेक ऑफ एक्स कितना होगा? साइन का रेसिप्रोकल, मतलब कि माइनस में टू बाई रूट थ्री। आई बात समझ में कि नहीं आई? फटाफट से बताइए। क्लियर है? आ गया समझ में? इस तरीके से हम अलग-अलग क्वाड्रेंट में जो भी पूछ रहा है सारे एक Trigonometric Function की वैल्यू गिवन होने पर बाकी सारे Trigonometric Functions की वैल्यू बता सकते हैं। क्वाड्रेंट हमें यह बता देता है कि बाकी के फंक्शन में कौन पॉजिटिव होगा कौन निगेटिव होगा, यह चीज हमें क्वाड्रेंट हेल्प करता है, ठीक है। चलिए एक सिंपल क्वेश्चन और, ठीक है, फाइंड द, अच्छा x lies in the third quadrant, third में तो निगेटिव होता है ना, चलिए अब सही है। Find the values of other five trigonometric functions, ठीक है, और साइन एक्स बराबर आपके पास गिवन है यहां पर माइनस में थ्री बाई फाइव, ठीक है, माइनस लगाना भूल गया हूंगा मैं गलती से क्योंकि थर्ड क्वाड्रेंट में निगेटिव होता है, ठीक है। तो बताइए साइन एक्स बराबर माइनस में थ्री बाई फाइव है, आपको बचे पांचों Trigonometric Function बताने हैं, ठीक है। तो माइनस तो तुम्हें पता है कि थर्ड क्वाड्रेंट की वजह से माइनस लगा है साइन में, लेकिन अगर ऐसे पूछूं कि परपेंडिकुलर थ्री हुआ, हाइपोटेनस फाइव हुआ, ये थ्री ये फाइव, तो बेस कितना आएगा? पाइथागोरस थ्योरम से फोर निकाल लोगे। पाइथागोरस थ्योरम तो पता ही होगी, पाइथागोरस थ्योरम स्क्वायर रूट पर, बस समझ गए, गुड गुड। तो सोचो कॉस एक्स बराबर कितना हो जाएगा, बेस अपॉन हाइपोटेनस, यानी कि फोर बाई फाइव, लेकिन थर्ड क्वाड्रेंट में तो नेगेटिव। टेन एक्स बराबर कितना हो जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, यानी कि three by four, third quadrant में टेन पॉजिटिव होता है। कॉट ऑफ एक्स बराबर कितना होगा, रेसिप्रोकल, यानी कि four by three, four by three. और कॉसेक ऑफ एक्स कितना होगा, इसका रेसिप्रोकल माइनस में फाइव बाई थ्री। और सेक ऑफ एक्स कितना होगा, इसका रेसिप्रोकल माइनस में फाइव बाई फोर। क्लियर है? तो ऐसे हम अदर Trigonometric Functions की वैल्यू बता सकते हैं। तो बस आज की क्लास में इतना ही रखेंगे मेरे दोस्त, ठीक है। बाकी की चीजें आप लोग ये करके भले ही ले आना, ठीक है। चलो अलग से दे दूंगा होमवर्क, डोंट वरी। चलिए तो भाई वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि हर क्लास की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए good bye, take care to all of you, thank you so much to everyone.